Dosto Truecaller में से auto call recording का जो Feature है ना वो गायब होने वाला, ये बताया है खुद ऑफिशियली Truecaller ने। दोस्तों ये क्यों होने वाला है गायब, और ये auto callrecording है ना सिर्फ Truecaller ही नहीं आपकी android device में नहीं होगी। मैंने ऑलरेडी परसों इस पर एक वीडियो अपलोड की हुई है अब, लेकिन आज की वीडियो आपको ज़्यादा जानकारी के साथ बताऊंगा कि ऐसा क्यों नहीं होगा और आपको थोड़ा प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा कि ऐसा क्यों नहीं होगा कि रिकॉर्डिंग ही नहीं होगी android स्मार्टफोन में किसी भी कॉल की, है ना, और रिकॉर्डिंग होगी तो किन शर्तों पर होगी और क्या फ्यूचर में कोई जुगाड़ करके रिकॉर्डिंग हो सकती है। आज बात करेंगे आज की इस वीडियो में। आप लोगों की रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। हे गाइस, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं आपके अपने YouTube channel tech and rohit को, जहां पे आपको देखने के लिए मिलते हैं latest technology and tips and tricks की वीडियो सबसे पहले। गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने परसों एक वीडियो अपलोड की थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अब auto callrecording की जो कोई भी एप्लीकेशन जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हो वो आपके android स्मार्टफोन में वर्क नहीं करेगी 11 मई के बाद। यानी 11 मई के बाद जो गूगल के प्ले स्टोर की प्राइवेसी पॉलिसी में उसने कुछ चेंजेस किया, जिसके बाद में आपके जो android device है उसमें काम नहीं करेगी कोई भी auto callrecording की एप्लीकेशन। अब अगर आपके फ़ोन में ऑलरेडी जो डायलर वगैरह है या फिर ऑलरेडी उस डायलर के अंदर ऑप्शन मिलता है आपको auto callrecording का, तो वो काम करेगा। जो डिफ़ॉल्ट आता है यानी कि पहले से प्री इंस्टॉल आता है वो आपके फ़ोन में auto callrecording काम करेगा, लेकिन जो आप नए तरीके से कोई एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे वो आपके स्मार्टफोन में काम नहीं करने वाला। दोस्तों अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये आपके स्मार्टफोन में काम क्यों नहीं करने वाला ग्यारह मई के बाद। देखिए गूगल की जो प्ले स्टोर की प्राइवेसी पॉलिसी में कुछ चेंज हुआ है, जिसके बाद में अब अगर आपको सिंपल एकदम लैंग्वेज समझाऊँ तो ये है कि जो भी auto callrecording की एप्लीकेशन होती है जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं वो आपसे परमिशन मांगती है एक्सेसिबिलिटी की। एक्सेसिबिलिटी एक ऐसी चीज़ है जिसकी आपको परमिशन देनी पड़ती है अपने डिवाइस में। कोई भी एप्लीकेशन जब आप यूज़ करेंगे auto callrecording की अपने स्मार्टफोन में, वो पहले परमिशन जरूर मांगेगी। जब आप उसको अलाउ करते हैं तब उसके बाद ही उस परमिशन को ये, उस एप्लीकेशन को ये परमिशन मिलती है कि वो आपकी जो कॉल है उसको रिकॉर्ड कर सकता है। ठीक है, अब ये वाली परमिशन ही आप उसको अलाउड नहीं कर पाओगे एप्लीकेशन को, समझ रहे हो। यानी कि जो एप्लीकेशन है उसको आप परमिशन ही नहीं दे पाओगे वाली android जो है उसको परमिशन देने से मना कर देगा ग्यारह मई के बाद में। तो ऑटोमेटिकली जो ऐप्स है प्ले स्टोर पे उनको कोई मतलब नहीं रहेगा और वो ऑटोमेटिकली गायब हो जाएंगे धीरे धीरे। अगर नहीं भी होते तो उनको कोई मतलब रहेगा नहीं, क्योंकि आपके android device में वो काम नहीं करने वाले। अगर बात करें ग्यारह मई के बाद क्या कोई ट्रिक या टिप्स है जिसे हम कर सकते हैं, देखिए अभी ट्रिक की बात करें तो अभी तो फिलहाल ऐसा कुछ मुझे नज़र नहीं आ रहा और बहुत ही मुश्किल है कि गूगल की एक्सेसिबिलिटी जो सर्विस है उसको बाईपास करके अपने स्मार्टफोन में कोई auto callrecording की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना। लेकिन हाँ, ग्यारह मई के बाद देखते हैं जैसे जैसे होता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी कुछ भी हो सकता है कि इसको बाईपास करने के लिए कोई एप्लीकेशन आती है या फिर कोई ट्रिक लगा के हो सकता है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि ऐसा कुछ होगा। वो देखते हैं, वो बाद में देखने की बात है। लेकिन हाँ, अभी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर जाके कि कैसे एक्सेसिबिलिटी की परमिशन देनी पड़ती है किसी भी auto callrecording application को और कैसे वो परमिशन बंद होने वाली है ग्यारह मई के बाद में।
गाइस हम लोग हो चुके हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। अब देखिए मैंने आपको दिखाने के लिए सिंपली यहाँ पे एक एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड की हुई है जिसका नाम है ऑटो कॉल रिकॉर्डर। आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए डाउनलोड की है कि एक्सेसिबिलिटी की परमिशन क्या होती है और कैसे अलाउ करते हैं और कब ये जाके अलाउड नहीं होगी और कैसे नहीं होगी। तो सिंपली ये एप्लीकेशन मैंने इंस्टॉल की हुई है, फर्स्ट टाइम ही इसको अभी ओपन कर रहा हूँ। तो जैसे आप ओपन करते हैं आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आएगा। अब सब एप्लीकेशन में अलग अलग हो सकता है, लेकिन परमिशन की बात है तो ये परमिशन मांग रहा है कि भाई आप allow auto call recorder to record audio, यानी कि रिकॉर्ड ऑडियो करने के लिए आप माइक की परमिशन मांग रहा है कहने का मतलब आपसे। तो इसको चलिए अलाउ कर देते हैं। कॉन्टैक्ट की परमिशन मांग रहा है, ठीक है।
उसके बाद में मैनेज फ़ोन कॉल्स की मांग रहा अलाउ, और फोटो मीडिया फाइल्स सबकी परमिशन मांग रहा है, फोटोज़ की पता नहीं क्यों मांग रहा है मुझे, लेकिन मांग रहा है, अलाउ कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद में ओके करते हैं इसको। अब यहाँ पे सिंपली आप इस पेज पे आएंगे, यहाँ पे काम आता है एक्सेसिबिलिटी का। यहाँ पे डाउनलोड ऐप्स में आप जाएंगे तो यहाँ पे देख लीजिए auto call recorder app connector, ये एक्सेसिबिलिटी है। मैं इस पर अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे इसकी एक्सेसिबिलिटी है ये, मैं इसको अगर ऑन करता हूँ तो सिंपली आप सामने एक वार्निंग दिखाता है ये accessibility is a higher sensitive permission, if you grant this permission your private information might be leaked and property might be at risk. यानी कि अगर आप एक्सेसिबिलिटी की जो परमिशन है ना, काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव परमिशन होती है, अगर आप इसको दे देते हैं तो आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है या फिर आपके फ़ोन में जो जो चीज़ें हैं ना वो लीक भी हो सकती हैं, किसी बंदे को पता चल सकती हैं। नीचे सबको डिटेल में बताया गया, जैसे कि read all screen content and control screen, यानी कि आपकी जो स्क्रीन है ना उस पर जो भी आप देख रहे हैं, जो भी चला रहे हैं, वो सारा कुछ देख सकता है वो बंदा जो इसका डेवलपर है या फिर जो इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, यानी कि आपको एक तरह से स्पाई किया जा सकता है। Learn your behaviour and automate action, यानी कि आपका जो बिहेवियर है उसको लर्न किया जा सकता है कि आप मान लीजिए आप व्हाट्सअप चलाते हैं तो आप पहले कहाँ पे क्लिक करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, एक तरह से वो स्टेप्स याद कर लेगा और फिर उसके बाद में ऑटोमेटिकली रिएक्शन एक्शन होंगे, यानी कि आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली चलेगा। ऑटोमेटिक तो नहीं चलेगा, लेकिन ये जो एप्लीकेशन है आपके फ़ोन को कंट्रोल कर सकती है एक तरीके से। तो वो सारी चीज़ें एक्सेसिबिलिटी की परमिशन के अंदर आती हैं। तो अगर आपको इसको अभी अलाउ करना है तो I am aware इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना, तो आप इसको परमिशन दे दोगे, ये आपकी ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देगा। लेकिन अभी फ्यूचर में ग्यारह मई के बाद में ये अपडेट आया, इसके बाद ये वाली परमिशन आप इसे अलाउ ही नहीं कर पाओगे। तो जब ये परमिशन ही अलाउ नहीं होगी तो ये एप्लीकेशन काम नहीं करेगी दोस्तों। तो सिंपली ये चीज़ें ऐसे काम करती हैं।
सो I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, आपको सब कुछ डिटेल में मैंने समझाया, आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको कहीं प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट कर दीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में। आज के वीडियो से इतना ही, मिलूंगा आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।